TCS share price buyback के ऐलान से एक साल के हाई पर शेयर, लेकिन ब्रोकरेज ने इस कारण किया सावधान। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने शेयरों के buyback का ऐलान क्या किया। कमजोर मार्केट सेंटिमेंट में भी इसके शेयरों को लेकर निवेशक टूट पड़े हैं। जोरदार खरीदारी के चलते इसके शेयर इंट्राडे में डेढ़ फीसदी से अधिक उछलकर एक साल के हाई लेवल पर पहुंच गए। इस तेजी का फायदा उठाते हुए कुछ निवेशकों ने मुनाफा वसूली की, जिसके चलते भाव नरम हुए हैं, लेकिन अभी भी यह काफी मजबूत स्थिति में है। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने शेयरों के buyback का ऐलान क्या किया। कमजोर मार्केट सेंटिमेंट में भी इसके शेयरों को लेकर निवेशक टूट पड़े हैं। जोरदार खरीदारी के चलते इसके शेयर इंट्राडे में डेढ़ फीसदी से अधिक उछलकर एक साल के हाई लेवल पर पहुंच गए। इस तेजी का फायदा उठाते हुए कुछ निवेशकों ने मुनाफा वसूली की, जिसके चलते भाव नरम हुए हैं, लेकिन अभी भी यह काफी मजबूत स्थिति में है। दिन के आखिरी में बीएसई पर यह शून्य दशमलव चार सात फीसदी की मजबूती के साथ तीन हजार छह सौ सैंतीस दशमलव दो पाँच रुपये पर बंद हुआ है। इंट्राडे में यह एक दशमलव छह पाँच फीसदी चढ़कर तीन हजार छह सौ अस्सी दशमलव शून्य शून्य रुपये पर पहुंच गया था। वहीं बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो इसमें करीब शून्य दशमलव चार शून्य फीसदी की गिरावट दिख रही है। शेयर buyback को लेकर क्या कहा टीसीएस ने? टीसीएस ने 6 अक्टूबर को एक्सचेंज फाइलिंग में शेयर buyback को लेकर जानकारी दी। कंपनी ने बताया कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कंपनी के शेयरों को निवेशकों से वापस खरीदने यानी buyback के प्रस्ताव पर विचार करेगा। इस पर 11 अक्टूबर को होने वाली बैठक में विचार किया जाएगा। buyback के ऐलान का आज टीसीएस के शेयरों पर पॉजिटिव असर दिख रहा है। हालांकि विदेशी ब्रोकरेज फर्म मॉर्गन स्टैनले का मानना है कि इससे अधिक तेजी की उम्मीद नहीं करनी चाहिए, क्योंकि पिछली दो तिमाहियों से मार्केट इसे पक्के तौर पर मानकर चल रहा था। इस साल की शुरुआत में इन्फोसिस ने फरवरी में 9,300 करोड़ रुपए के 6.04 करोड़ और विप्रो ने जून में 12,000 करोड़ रुपए के अपने सबसे बड़े buyback ऑफर का ऐलान किया था। ऐसे में buyback की बजाय मार्केट की निगाहें इसकी सितंबर तिमाही के नतीजे पर है। बी एंड के सिक्योरिटीज के एनालिस्ट्स का मानना है कि सितंबर तिमाही में इसकी कमाई तिमाही आधार पर करीब एक फीसदी बढ़ सकती है, जबकि जेफरीज का मानना है कि इसका मार्जिन शून्य डॉट बीस शून्य डॉट चालीस फीसदी बढ़ सकता है। मजबूत ऑर्डर बुक के बावजूद मॉर्गन स्टैनले का मानना है कि वित्त वर्ष दो शून्य दो चार वित्त वर्ष 2025 में इसकी कमाई सुस्त रह सकती है। मॉर्गन स्टैनले के मुताबिक इसका शेयर अभी पाँच साल के औसत से प्रीमियम लेवल पर है, यानी कि रिस्क रिवार्ड के लिए माहौल नहीं है। ऐसे में ब्रोकरेज ने इसे तीन हजार सात सौ तीस रुपये के टारगेट प्राइस पर इसे इक्वल वेट रेटिंग दिया है।